हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक तो मा यूट्यूब चैनल आज के वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल जोलोजिकल पार्क न्यू डेली की डेली के चिडिया घर जाने के लिए आपको आउनलाइन टिकेट करानी पड़ेगी आउनलाइन टिकेट 80 रूपीज पर परसन है ये जू अंदर काफी बड़ा है जो की 176 एकड में फैला हुआ है इसलिए अंदर बैटरी ओपरेटेड रिक्षा भी चलाए गए हैं हम वहाँ पर संडे के दिन गए स्कूल के भी धेर सारे बच्चे वहाँ आई हुए थे ये ब्लैक स्वान है काला हंस इस चिडिया घर के अंदर कोई भी फूड आइटम अलाउड नहीं है इस जोलोजिकल पाप में आपको धेर सारी फ्लैमिंगोज बर्ड देखने को मिलेंगी जो यहां की नहीं है यहां पर अंदर बाहर से लाया हुआ किसी भी तरह का खाना अलाउड नहीं है और अंदर भी आपको कहीं भी कुछ खाने के लिए नहीं मिलेगा लेकिन थोड़ी थोड़ी दूरी के बाद बैठने के लिए जगय और वाश रूम्स और पीने का पानी आपको इजिली एवलेबल है यह हैं इंडियन ड्राइनोसेरस यह है हिप्पो कैंपस इसका वजन 300 किलो होता है लेकिन जब यह पानी में जाता है तो यह काफी हलका मैसूस करता है और पांच मिनिट तक पानी के अंदर रह सकता है यहां पर अलग अलग रंग की मकाव बर्ड हैं जिनकी टेल्स खुब लंबी लंबी हुआ करती हैं इसमें धेर सारी अलग अलग तरह की बर्ड साब देख सकते हैं अगर आप एक ही दिन के अंदर जू और पुराना किला दोनों ही कवर करना चाहते हैं तो एक ही जगह अपनी गाड़ी पाक कर सकते हैं और अगर आप किले को भी अच्छी तरह से घूमना चाहते हैं तो आपको जू में बैटरी ऑपरेटर्ड रिक्षा जरूर ले लेना चाहिए इस जू की सबसे अच्छी बात ये है कि ये जूलोजिकल पाक ही है यानि कि आप इसको पाक की तरह एंजॉय कर सकते हैं बातशसस की कि आपसे सकते हैं प्रिट प्रॉब्टॉ खड़ी